हेलो एव्यवन और वेलकम टो मीची काट मेरे नाम है प्रियांका और आज हम बात करेंगे हमारे स्मार्ट प्रोड़क्त के बारे में जो की है अमीची स्मार्ट का स्मार्ट प्रोड़क्त वायरलिस जो वेल तो आईए सबसे पहले जानते हैं कि हमारा जो प्रोड़क्त है मीची स्मार्ट वायरलिस जो वो आपके जिन्दगी को और भी ज्यादा कैसे आसान करेगा आपको मार्केट में अलग अलग डिफरेंट तरीके की दोरबेल्स मिल जाएंगे लेकिन उसे इंस्टॉल करने के के यूज कर सकते हैं आप हमारे अमीची स्मार्ट डोरबेल के साथ मेंде टोटल आर्ट रिसीवर एंद आर्ट टरांस्मेटर कर सकते हैं और जो हमारा रिसीवर है उसमें total 36 melodious ringtones हैं और साथ में आपको total 4 adjustable volume भी मिलती है तो अब मैं आपको हमारे Amici Smart doorbell के बारे में कुछ 3-4 ऐसे valid points बताऊंगी जो कि ये doorbell आपके लिए useful क्यों है ये आपको पता चलेगा तो मान लीजे आपके घर में अलग-अलग rooms हैं और आप किसी को अगर बुलाना चाहते हैं उसके लिए आपको क्या करना है एक receiver जो है वो आप अपने main hall में लगा देंगे और जो ये transmitter है वो आप अलग-अलग rooms में लगा देंगे तो मान लीजे अगर आप इसी को बुलाना चाहते हैं आपने उनके according person के according आपने इसमें ringtone set कर दी तो जस्ट आप इसे press करेंगे तो second person को पता चल जाएगा कि मुझे कोई बुला रहा है तो वो आपके पास आ जाएंगे ऐसे ही अगर आपके घर में कोई old person है जो बैट से नहीं उठ पाते हैं तो उनके लिए भी useful है कि उनके पास अगर ये transmitter हैगा वो जस्ट फ्रेस करेंगे और आपको पता चल जाएगा कि उनको किसी चीज की जरुवत है तो आप उनके पास जाके उनसे पूछ सकते हैं तो मैंने आपको एक example दिया है कि आप कैसे प्रोड़क्ट को यूज कर सकते हैं बट ये प्रोड़क्ट को कैसे यूज करना है या पूरी तरह आपके उपर डिपेंड है कि मुझे किस तरीके की requirement है और मैं किस तरीके से प्रोड़क्ट को यूज करो विजिटर की information के लिए भी आप प्रोड़क्ट को यूज कर सकते हैं ताथ ही additional घर में अगर किसी को बलाना है तो उसके लिए प्रोड़क्ट का जो वायरलेस रेंज है वो 350 मेटर तक है इन ओपन एरिया जो हमारा अमीची smart wireless doorbell है उसकी एक और खासयत है कि IP 44 रेटेड है and rain proof है so don't worry about the rain अगर बारिश होगी तो प्रोड़क्ट हराप नहीं है तो अमीची smart doorbell का एक और में feature आपको बताऊंगी प्रोड़क्ट में आपको जोई design दिख रहा है तो ये सिर्फ design नहीं है ये इसके अंदर light जलती है तो मान लीजे अगर कोई transmitter प्रेस करें तो साथ में LED भी जले ये भी आप set कर सकते हैं अगर आप चाहिए अगर आपके ज़र में कोई baby है तो आप just mute करके doorbell को आप LED देख सकते हैं सो हम smart doorbell के बारे में बात कर रहे हैं मैंना आपको smart features बताए लेकिन आप भी थोड़ी सी smartness दिखाएए और नीचे जो आपको subscribe button दिख रहा है उस पर जरूर प्रेस कीजे और bell icon को प्रेस कीजे ताकि आपको बाकी products की notification नोटिफिकेशन निलती है अमीचे smart doorbell की pairing भी बहुत easy है आप इसे easily pair कर सकते हैं और यह हम आपको आगे दिखाएंगे तो आएए देखते हैं product की pairing कैसे करनी है और जो आपको ये तीन buttons दिख रहे हैं इनका क्या use है वो भी मैं आपको आगे बताऊँ तो अब मैं आपको बताऊँगी की product को कैसे pair करना है उसके लिए आपको transmitter जो है उसे press करके रखना है और आपको जो mode button दिख रहा है उसे कुछ second के लिए press करके रखना है तो अभी ये जो transmitter repair हो चुका है इस तरीके से आप pair कर सकते हैं अब आपको मैं बताऊँगी कि आप ringtone कैसे change कर सकते हैं अगर आपको कोई ringtone set हुई मिली है वो आपको पसंद नहीं आ रहे है तो आप अपने अनुसार उसको change कर सकते हैं तो उसके लिए simply आपको ringtone button प्रेस कर अब आपकी ringtone set हो गई है आप transmitter को प्रेस करके तो इसमें एक और advanced feature है अगर आप चाहिए कि जो 36 melodious ringtone है वो बारबार changes हो तो उसे set करने के लिए आपको just transmitter को प्रेस करना है कि आपको confirmation ringtone सुनाई देगी और आप रेस करेंगे तो रिंग तो है वो चेंज होती रहेंगी आप नेक्स्ट मैं आपको बताऊंगी जो mode button है उसमें तीन functions है वो कैसे work करेंगे वो मैं आपको आगे बताऊंगी फर्स्ट आप जब प्रेस करेंगे तो आपको ringtone सुनाई देगी जस्ट इसके रिंग तोनों जलेंगी थर्ड में सिर्फ आपको LED शो होगी तो अब मैं आपको बताऊंगी कि एक single receiver के साथ में दो transmitters को आपको कैसे pair करना है तो जस्ट आपको transmitter को प्रेस करके रखना है एंड मोड बटन को आपको प्रेस करना है अब आपका product जो है वो पेर हो चुका है तो इसके लिए आपको मोड बटन को प्रेस करना है दोनों को आप साथ में प्रेस करके रखिए गाँ जो ट्रांस्मेटर है वो पेर हो चुका है तो मैंने आपको स्रिफ दो ट्रांस्मेटर को पेर करके दिखाया है लेकिन आप product में maximum 8 ट्रांस्मेटर को एक साथ पेर कर सकता है मैंने आपको product की कुछ basic information बताये हैं अगले वीडियो में हम आप मैं आपको और upgraded information शेयर करूँगी तो इसलिए मैंने आप से कायर subscribe जरूर करें और bell icon जरूर प्रेस करें तो आज की लिए इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को like करें शेयर करें अगर आपको कुछ सवाल है product के बारे में आप और कुछ जाना चाते हैं तो comment करके हमसे सवाल करें